तो दोस्तों February 2024 का जो मंथली सॉफ्टवेयर अपडेट होता है पिक्सल डिवाइसेस का, वो आ चुका है। मंथ के पहले मंडे में जो है गूगल हमेशा ये अपडेट्स रिलीज़ करता है और Pixel 6a में जो है ये अपडेट आ चुका है। आ, मैंने अपडेट कर लिया है और परफॉर्मेंस वगैरह जो है वो मैं चेक कर ही रहा था, तो एवरीथिंग is sorted, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। You can safely go ahead and update your phone आराम से, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। पिक्सल 5 से जो है ऊपर जिनके पास फ़ोन्स हैं वो सारे अपडेट्स उसमें आ जाएंगे। पिक्सल 4a में ये अपडेट्स नहीं आने वाले हैं unfortunately. So if you have a Pixel 4a 5G device, आपको जो है सपोर्ट आपके फ़ोन में बंद कर दिया गया है गूगल ने। I think last update से जो है इन्होंने क्लोज कर दिया था। पर इसमें जो है ऐसा कुछ खास अपडेट 6a में आपको नहीं दिखने वाला है। परफॉर्मेंस इश्यूज कुछ इंटरनली होते हैं तो उनका bug fix of course Pixel में किया है गूगल ने ऑन the 6a। पर other than certain Google Pixel 6a bug fixes, इसमें कोई ऐसा सॉर्टेड वाला इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है। कैमरा परफॉर्मेंस बोल लीजिए या ओवरऑल परफॉर्मेंस बोल लीजिए, वो तो खैर अच्छा है ही, पर कुछ भी ऐसा फीचर अगर आप ऐड ऐसा हुआ है कि नहीं वो सोच रहे हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। पिक्सल 8, 8 प्रो में जो है अच्छे खासे बग फिक्सेस हुए हैं, but as far as Pixel 6a is concerned इसमें आपको कोई नया फीचर नहीं मिलने वाला है ऑब्वियसली, because नए फीचर के लिए आपको जो है क्वार्टरली अपडेट जो आता है उसका वेट करना पड़ेगा, which was in December. तो मैं गेस कर रहा हूँ कि मार्च में जो है आपको अच्छा खासा एक क्वार्टरली अपडेट में पिक्सल में फीचर ड्रॉप देखने को मिलेगा। तो उसके लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ because feature drop में गूगल जो है काफ़ी नए फीचर्स लेके आता है और अभी जो है काफ़ी A I features Google Pixel 8 और 8 प्रो में आया है, तो वो उनमें से I am hoping कुछ फीचर्स ऐसे होंगे कैमरा के स्पेशली जो Pixel 6a तक शायद ट्रिकल डाउन करेंगे, तो उसका एक इंतज़ार है, अगले महीने पता चलेगा उसमें क्या होने वाला है। पर talking about the February 2024 update, वही 27-28 एमबी की फाइल है जो कि आपको अपडेट करने में काफ़ी अच्छा खासा टाइम लग जाएगा। एक ये चीज़ है मुझे लगता है गूगल को सॉर्ट करने की ज़रूरत है कि अपडेट डाउनलोड तो चलो फिर भी हो जाता है 10 एक मिनट में, पर अपडेट कंप्लीट करते हुए कम से कम 1.5 से 2 घंटा ईजिली लग सकता है depending on device to device. मेरे को 1 से 1.5 घंटा लग गया इसको अपडेट कंप्लीट करने में रात को। So that was a little irritating, but other than that I feel the update went very very smoothly. कोई टेंशन वाली बात नहीं है, जाके आप अपडेट कर सकते हैं। हाँ, अगर कोई नया फीचर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो तो नया फीचर कुछ नहीं आया हुआ है, it is purely bug fix और कहीं ना कहीं थोड़ा सा हल्का फुल्का परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट गूगल हमेशा करता है अपने अपडेट्स में, वो आपको जो है महसूस नहीं होगा because the Pixel 6a is anyhow a very very smooth device. 1.5 से 2 साल के आसपास हो गया है मुझे इसको यूज़ करते हुए, अभी तक जो है मुझे परफॉर्मेंस में कोई इशू ऐसी महसूस नहीं हुई है। फैंटास्टिक चल रहा था, cameras are superb and overall I can still recommend the Pixel 6a in 2024। हाँ, अब जो है ये प्रोडक्ट साइकिल इसका काफ़ी ओल्ड हो चुका है, तो अगर आप Pixel A series of device ढूंढ रहे हैं 2024 February में, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि Pixel 7a देखिएगा, because that's a newer device, much more better built device. Overall that device feels better than the 6a। तो ये छोटा सा जो है अपडेट आप कर लीजिएगा ज़रूर। ये आपको देने के लिए न्यूज़ मैंने ये वीडियो बनाई है, because कई बार होता है हम कंफ्यूज रहते हैं कि अपडेट आया है नया, उसमें कोई बग्स तो नहीं है, या मेरा फ़ोन जो है वो फ्रीज तो नहीं हो जाएगा, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होने वाली। Because last update के साथ मैंने सुना था काफ़ी लोगों के फ़ोन्स जो हैं वो फ्रीज हो गए थे the Pixel 6a, तो उनको जो है फैक्ट्री रीसेट करना पड़ा था। अभी इस बार जो है कुछ भी नहीं, एब्सोल्युटली फाइन है, मस्त चल रहा है, कोई टेंशन नहीं है। चाहे आप मल्टीटास्किंग कर लीजिए, चाहे आप कुछ भी कर लीजिए, बढ़िया चल रहा है, कोई फाइट वाली बात इसमें नहीं है। तो you can safely go ahead and update your Pixel 6a 5, Pixel 5 से जो भी ऊपर आपके पास फ़ोन्स हैं उसमें जाके एक बार सेटिंग्स में ज़रूर चेक कर लीजिएगा, because settings जब आप पहली बार खोलते हैं और सिस्टम अपडेट में जाते हो तो वो दिखाता है कि your phone is already up to date. नहीं मानना है आपको, चेक फॉर अपडेट वाला बटन क्लिक करना है, उसके बाद एक राउंड सर्कल घूमता है, it will search for the update. Update आ गया होगा तो ज़रूर दिखा देगा, अपडेट कर लेना। नहीं आया है टेंशन वाली बात नहीं है। This week जो है इस हफ्ते पूरा गूगल जो है अपने अपडेट्स को रोल आउट करता है, तो ज़रूरी नहीं है कि मंडे अपडेट किया है तो मंडे ही आ जाए। कई लोगों के पास ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे या वीक एंड पे भी आएगा, टेंशन मत लेना, ज़रूर आ जाएगा। अपडेट ज़रूर कर लीजिएगा, because these bug fixes are necessary for smooth functioning of your Pixel devices, चाहे 6a हो चाहे कोई सा भी डिवाइस हो, till Pixel 8 Pro 8 या even the Pixel Fold if you have the Pixel Fold in India that is. तो ये छोटी सी वीडियो थी दोस्तों, अपडेट कर लेना, बढ़िया अपडेट चल रहा है और बहुत जल्द बहुत ढेर सारी वीडियोस डालने वाला हूँ फोटोग्राफी का। सैमसंग S24 के लिए मेरी बात चल रही है सैमसंग से, शायद रिव्यू के लिए मिलेगा, शायद नहीं मिलेगा, बट इवन अगर नहीं भी मिला तो भी कंटेंट तो देखो यार जारी रहेगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बस आप लोगों का साथ है, आप लोगों का सपोर्ट है, तो हम ऐसे ही जो है 2024 में भी धीरे धीरे ग्रो करते रहेंगे। तो चाहूँगा इजाज़त और मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों बहुत ही जल्द। साथ दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और नए हैं चैनल में तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में दोस्तों, नमस्कार।